नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हाल ही में यहाँ पर pakistan ने 6 सितंबर को अपना 55th defence day celebrate किया था। इसी संदर्भ में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशन की बात करने वाले हैं। ये जो ऑपरेशन है इसका नाम है operation gibraltar. ये ऑपरेशन pakistan के द्वारा लॉन्च किया गया था और इसकी अहमियत क्या है कि ये इंडिया pakistan की जो 1965 का युद्ध था उसके साथ जुड़ा हुआ है। आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मेरे साथ, मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप, जिसको कि गूगल के प्ले स्टोर के ऊपर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस ऐप के ऊपर हमने एक खास कोर्स को लॉन्च किया है जो कि खास रूप से आने वाले प्रीलिम्स के लिए तैयार किया गया है। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है इस कोर्स को और इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को सब्जेक्ट वाइज कवर किया है। So it is a very unique strategy और काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी है यदि आप इस आने वाले प्रीलिम्स में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं। मात्र 12 से 13 दिनों में आप कंप्लीट कोर्स को ख़त्म कर सकते हैं। अभी भी समय है, अक्टूबर 4 वाले प्रीलिम्स में आप अगर अच्छा अपीयर करना चाहते हैं, so this is a very very good course for you, right. So हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे टॉपिक की डिस्कशन को। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया, जो डिफेंस दिन था जो कि pakistan में बनाया गया था, ये बनाया गया था 6 सितंबर को। Pakistan armed forces celebrated 55th defence day. और यहाँ पर basically the reason, at least Pakistan अपने आप को ये बताता है कि हमने इसको सेलिब्रेट क्यों किया, because हम इस दिन याद करते हैं उन सैक्रिफाइसेस को जो कि पाकिस्तानी सोल्जर्स के द्वारा किए गए थे इन डिफेंडिंग इट्स सोल्जर्स। और पर्टिकुलरली 6 सितंबर की डेट क्या आती है? 6 सितंबर की डेट यहाँ पे इसलिए अहम है because pakistan के अनुसार this was the day in 1965 when Indian troops crossed the international border to launch an attack on Pakistani Punjab, and Pakistan के अनुसार यहां पर pakistan की विक्ट्री हुई थी, इसीलिए वो 6 सितंबर को इसको डिफेंस डे मनाते हैं। खैर, इंपॉर्टेंट क्या है हमारे लिए, हम उसके बारे में बात करते हैं। थोड़ा बैकग्राउंड समझेंगे, पूरी कहानी को समझेंगे। 1965 का जो युद्ध था भारत और pakistan के बीच में, इसमें यह कहानी शुरू होती है अप्रैल में, जहां पर वैसे तो सीमा पे गतिरोध शुरू हुआ था छोटे से इलाके में जिसका नाम था रन ऑफ कच्छ, जो कि गुजरात की स्टेट में लोकेटेड है। रन ऑफ कच्छ में छोटा सा एक डिस्प्यूट चल रहा था between the two nations, India and Pakistan. यहां पर इस पर्टिकुलर डिस्प्यूट में जो ज़्यादा डोमिनेंट पोजीशन थी ये pakistan की आर्मी की थी, बट pakistan इस चीज़ को इग्नोर करता रहा कि यहाँ पर जो डिस्प्यूट है वो बहुत ही छोटे स्तर का है। बेसिकली इस छोटे स्तर में एक छोटी सी विजय प्राप्त करके pakistan बेसिकली जो है थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो चुका था। As a result of Rann of Kutch affairs there was a climate of over confidence which was created in the Pakistani military. और यहीं पर जैसा कि आपने सुना होगा, confidence is good but over confidence is very very bad. So यहां पर इसी ओवर कॉन्फिडेंस के चलते जो इनके यहां पर जनरल अयूब खान थे, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने मई 1965 में ये ऐलान कर दिया कि हम यहाँ पर एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च करने वाले हैं जिसका नाम होगा operation gibraltar.
Operation Gibraltar जो है इसको हम लॉन्च करेंगे और हम डायरेक्टली जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अब घुसपैठ करने की कोशिश करेंगे। सो एक छोटी सी यहाँ पर माइनर डिस्प्यूट को इन्होंने बढ़ावा दे दिया और मई 1965 में operation gibraltar के तहत इन्होंने जम्मू एंड कश्मीर में बेसिकली ये कहा कि we will attack by infiltration. Attack by infiltration क्या होता है इसकी चर्चा अभी हम आपके साथ करेंगे। बेसिकली इन्होंने एक ट्रेंड गोरिल्ला फोर्स तैयार की ऑफ लगभग 40,000 मेन और इनको आदेश दे दिए गए कि आपको जम्मू कश्मीर में इन्फिल्ट्रेशन करनी है, यानी कि वहां पे जाके नॉर्मल लोगों के साथ घुलना मिलना है और उनको बेसिकली यहां पर क्रांति के लिए उकसाना है कि आप भारत सरकार के खिलाफ क्रांति करेंगे। It was reasoned that the conflict could be confined only to Kashmir. यहाँ पर the reason, वैसे आपको बता दूं एक सेपरेट फैक्ट है कि पाकिस्तान ने इसका नाम जिब्राल्टर क्यों रखा, इस कार्रवाई का नाम। It was because Gibraltar जो है ये एक जोग्राफिकल लोकेशन है। आपने सुना होगा ये वाली लोकेशन है जहां पे अफ्रीका जो है वो ऑलमोस्ट टच करता है यूरोप के साथ। So this is the Strait of Gibraltar और इसका हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पर जिब्राल्टर में मुस्लिम कॉन्क्वेस्ट हुआ था ऑफ स्पेन, जो कि लॉन्च किया गया था from the port of Gibraltar. So इसी चीज़ को याद करने के लिए बेसिकली पाकिस्तान की आर्मी ने इस कार्रवाई का नाम रखा था जिब्राल्टर। खैर, हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि operation gibraltar की रणनीति पाकिस्तान क्या फॉलो करने वाला था। So the plan was basically multi pronged, ठीक है। इन्फिल्ट्रेटर्स क्या करने वाले थे, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि आसपास के जो लोकल लोग हैं, जो स्थानीय आबादी है, उनके साथ बेसिकली इंटरमिंगल करेंगे, उसके बाद उनको ही उकसाएंगे to rebel against the Indian government. साथ ही में जहां कुछ लोग जो हैं इन्फिल्ट्रेशन करेंगे, वहां कुछ लोग जो गोरिल्ला वॉरियर्स हैं ये यहाँ पे कुछ और इलाकों में जाके ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय करेंगे, टनल्स को डिस्ट्रॉय करेंगे, हाईवेज को डिस्ट्रॉय करेंगे और एनिमी कम्युनिकेशंस यानी कि भारत के कम्युनिकेशंस को यहाँ पर खराब करेंगे, सो that Bharat को यहाँ पर बेसिकली कम्युनिकेशंस करने में दिक्कत आएगी, जिसकी वजह से वो इस वॉर को जीत जाएंगे। ऐसा पाकिस्तान ने प्लान किया था। और पाकिस्तान इस चीज़ को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट भी था। इसके जो डिफेंस के एक्सपर्ट्स थे वो ये मान रहे थे कि अगर हम ऐसा कुछ कर देते हैं तो इससे क्या होगा, it would create the conditions of an armed insurrection, कि सभी के सभी लोग जो हैं वो भारतीय सरकार के खिलाफ खड़े हो जाएंगे। It would lead to a national uprising against the Indian government. और साथ ही में क्योंकि 1962 के चाइना वाले युद्ध के बाद इंडिया अभी भी रिकवर कर रहा था, सो इस टाइम पर उनको श्योर था कि इंडिया जो है आज की डेट में एक फुल स्केल वॉर करने के लिए सक्षम नहीं होगा। सो हम यहाँ पर इंडिया की कमजोरी के ऊपर अटैक करेंगे, जिसकी वजह से हम पूरे कश्मीर को कैप्चर कर लेंगे। Again this was the entire thinking of Pakistan under the Operation Gibraltar. और आप देख सकते हैं यहाँ पर operation gibraltar को किस तरीके से पाकिस्तान का एक न्यूज़पेपर कवर करता है। इन्होंने अपने फोर्सेस का नाम गजनवी फोर्सेस के नाम से भी इसको कहा जाता था। इनफैक्ट कुछ कुछ न्यूज़पेपर्स में आपको इसका नाम जिब्राल्टर फोर्सेस भी देखने को मिलता है। In August 1965, Pakistan Army's Azad Kashmir regular force troops disguised as locals, इन्होंने एंट्री की जम्मू कश्मीर में फ्रॉम पाकिस्तान। और यहां पर हुआ क्या था, they were able to occupy key heights around the Kashmir valley and encourage a general revolt. ठीक है, तो इसमें कोई दो राय नहीं कि इन्होंने कुछ कुछ इलाकों को कैप्चर कर लिया था, लेकिन ये इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर नहीं ले जा पाए थे। इनफैक्ट एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट, यहाँ पर जो इनके जितने भी ट्रूप्स आए थे उन्होंने अपने आप को 10 छोटे छोटे गुटों में तोड़ लिया था और हर गुट का एक मुस्लिम लीडर के नाम के ऊपर नाम रख दिया गया था। Again just a random fact, but very very important to note, जैसे ही भारत की सेना को इस चीज़ की भनक लगी, Indian agencies identified the insurgents as Pakistani army regulars. ठीक है, उनको पता लग गया कि यहाँ पर जो भी घुसपैठिए हैं ये सभी के सभी pakistan army को बिलोंग करते हैं। ऐसे ही साथ में इंडिया ने बेसिकली एडिशनल ट्रूप्स को भेजना शुरू कर दिया और जैसे ही एडिशनल ट्रूप्स को भेजना शुरू किया, Indian army also launched attacks on the logistical basis of the insurgents in Pakistan administered Kashmir, और इसके साथ operation gibraltar यहाँ पर समाप्त हो जाता है। लेकिन कहानी यहाँ पे असल में ख़त्म नहीं होती है, because operation Gibraltar के साथ ही में पाकिस्तान ने एक और ऑपरेशन शुरू किया था जिसका नाम था ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम। और ये बेसिकली अगेन the reason कि पाकिस्तान ने ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम को शुरू किया था, it was कि भारत का किस तरीके से ध्यान हम भटका सकते हैं कि इसके जो ट्रूप्स हैं वो ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम में लगे रहेंगे और हम मीनवाइल अपने operation gibraltar को सक्सेसफुल कर देंगे। ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम की बात करते हैं। The Pakistani army commenced Operation Grand Slam on 1 September 1965। So यहाँ पर इवन दो operation gibraltar जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं चला, यहाँ पर ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम को इन्होंने शुरू कर दिया था। ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम का मेन मकसद क्या था कि हम यहाँ पर ease the pressure from guerrilla warriors by capturing the Akhnoor bridge in Jammu and Kashmir. So यहाँ पर जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि operation gibraltar के लिए भारत ने एडिशनल ट्रूप्स को डिप्लॉय किया। पाकिस्तान बेसिकली ये इंश्योर करना चाहता था कि वो यहाँ पर अखनूर ब्रिज को तोड़ देगा, सो that अगर कल को indian army एडिशनल ट्रूप्स को भी डिप्लॉय करना चाहती है तो वो ना कर पाए, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम को लॉन्च किया गया था। अखनूर ब्रिज की मैं आपको खासियत बता देता हूँ। ये वाला जो अखनूर ब्रिज है इसको माना जाता है as the lifeline of an entire infantry division in Jammu and Kashmir. और यहाँ पर ये इतना अहम ब्रिज माना जाता है, इवन आज की डेट में ये काफ़ी अहम ब्रिज माना जाता है, स्पेशली जब हम बात करते हैं कि किस तरीके से जो सामान है वो जम्मू कश्मीर के इलाकों में पहुँचता है, जो मिलिट्री का सामान है वहाँ तक पहुँचाया जाता है। यहाँ पर इस पर्टिकुलर मैप में आप देख सकते हैं, थोड़ा क्लियर कम है, ये वाला मैप है, अखनूर यहाँ पर है और ये चेनाब नदी के ऊपर अखनूर का ब्रिज बनाया गया है। काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहता है अखनूर का ब्रिज। खैर, ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम तो पाकिस्तान का बहुत ही बुरी तरीके से फेल हुआ था। Before the start of operation, Indian forces ने ऑक्यूपाई कर लिए strategic areas such as Haji Pir Pass in Pakistan administered Kashmir, और यहाँ पर इन्होंने ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम को भी वहाँ पर ख़त्म कर दिया था। इनफैक्ट केवल इतना ही नहीं, यहाँ पर क्योंकि ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम तो खत्म हुआ ही, जिसकी वजह से इंडिया एडिशनल ट्रूप्स को डिप्लॉय कर पाया था, जिसकी वजह से operation gibraltar को भी यहाँ पे नाकामयाब करने में हमारी सेना कामयाब रही। लेकिन साथ ही में एक बहुत ही बिफिटिंग रिप्लाई दिया, वो कैसे? 6 सितंबर को according to its pre declared strategy of riposte, Indian army crossed the international border in Punjab. यहाँ पे भारत की सेना ने इंटरनेशनल बॉर्डर को भी क्रॉस किया और इस पर्टिकुलर क्रॉसिंग का, इस पर्टिकुलर इंकर्जन का भारत की तरफ से रीजन सिंपल था कि we want to cut off the Grand Trunk Road near Lahore which cuts right across the right flank of the Pakistani attack. कि हम यहाँ पर अगर इस रास्ते को ही कट कर देंगे तो उसके बाद जो पाकिस्तान के एंट्री पॉइंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाएंगे। सो यहाँ पर realising the gravity of the threat, the Pakistani army stopped its thrust into Kashmir and diverted the forces to counter the Indian incursion. So आप देखिए, भारत ने असल में अपना कोई ऑपरेशन लॉन्च नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान के दो ऑपरेशंस को यहाँ पर इस तरीके से नाकामयाब किया कि साथ ही में उन्होंने पाकिस्तान को मजबूर भी कर दिया कि आपने जो अपनी फोर्सेस को Operation Gibraltar में लगाया हुआ है, उन फोर्सेस को अब आप पंजाब के बॉर्डर पर लगाइए, because हमने यहाँ पे इंकर्जन कर ली है, राइट। सो यहाँ पर जो अटैक था ये बहुत ही बड़ा सरप्राइज था फॉर the Pakistani commanders और on the second day of the war Pakistani army ran out of ammunition and suffered heavy losses. And 23 September को फाइनली जो है ये युद्ध भी एक तरीके से खत्म हो जाता है। Pakistan accepted a UN mandated ceasefire. Again दो ऑपरेशंस की बात कर ली है, लेकिन कहानी यहाँ पर भी समाप्त नहीं होती है। इसके बाद सवाल ये आता है, हमने आपसे वीडियो की शुरुआत में कहा था कि पाकिस्तान डिफेंस डे को सेलिब्रेट करता है, पाकिस्तान इसको सेलिब्रेट क्यों करता है? देखिए, काफ़ी ज़्यादा हैरानी वाली बात है कि इस टाइम पर पाकिस्तान की हार हुई, लेकिन इंपॉर्टेंट टू नोट, पाकिस्तान की आर्मी उस समय बहुत ज़्यादा आधुनिक थी अगर हम उसकी तुलना करते हैं भारत की आर्मी के साथ। ऐसा क्यों था? पाकिस्तान को पूरा पूरा सहयोग था यूएसए का। उसका रीज़न साफ था, यूएस के द्वारा चलाई जाने वाला एक संगठन सियाटो के नाम से, South East Asian Treaty Organisation, Pakistan उसका सदस्य था, जिसकी वजह से पाकिस्तान को जितने चाहे वेपन्स यूएसए से मिल रहे थे और यहाँ पर superior F-104 star fighter, F-86 वगैरह वगैरह सब कुछ पाकिस्तान के पास अवेलेबल थे। यही नहीं, Pakistan had constant supply of the ammunition. वहीं अगर हम तुलना करते हैं भारत के साथ, भारत यहाँ पे कई सारी प्रॉब्लम्स के साथ जूझ रहा था। सबसे पहले तो भारत के पास यहाँ पर जो मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन थी वो उतने बड़े स्तर पर नहीं हुई थी। उसके बाद भारत के पास पैसा नहीं था वेपन्स को खरीदने का from the USA and the USSR। So जितने भी हमने खरीद करी थी वो बहुत ही सीमित खरीद करी थी। अगर हम स्टैटिस्टिक्स की बात करें, Indian army was actually statistically inadequate. हमारे पास बहुत सारी चीज़ें पर्याप्त रूप में अवेलेबल नहीं थी। At the same time 1962 war से इंडिया अभी अभी बाहर निकला था, जिसकी वजह से हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा मिलिट्री बर्डन, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन पड़ा हुआ था। इसके बाद चाइना ने अक्टूबर 1964 में एटॉमिक बॉम्ब को एक्सप्लोर किया था, जिसकी वजह से अगेन इंडिया को इस चीज़ का डर था कि कहीं पूरा का पूरा जो बैलेंस ऑफ पावर है वो चाइना की तरफ ना चला जाए। यही नहीं, यहाँ पर इंडोनेशिया भी उस टाइम पर ग्रेट निकोबार आइलैंड के ऊपर अपना दावा कर रहा था। So India was going through a lot, but Important to note कि पाकिस्तान की आर्मी ज़्यादा मॉडर्न होते हुए भी यहाँ पर इंडिया की आर्मी से एक तरीके से पराजित हो गई थी। इन अर्ली 1965 जितने भी एक्सपर्ट्स दुनिया भर में थे वो ये बोल रहे थे कि इंडिया के पास कोई चांस नहीं है to win a war with Pakistan. But ये कहना यहाँ पे लाजमी है कि जितना भी हम कहें कि जितना भी पराक्रम था हमारी भारतीय सेना का और जो भी हमारी रणनीति थी उस समय के प्राइम मिनिस्टर की, उसकी वजह से 1965 के युद्ध का पूरा का पूरा रास्ता ही पलट गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान एक तरीके से माना जाता है कि 6 सितंबर को असल में सेलिब्रेट नहीं करता है, वो अपने फेलियर्स और अपनी मिस डीड्स को यहाँ पे छुपाने की कोशिश करता है under the garb of celebration of defence day on 6 September. खैर, वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है, बट जाते जाते मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आप प्लीज़ इन चीज़ों में ना पड़िए कि कौन जीता, कौन क्या कहता है, कौन हारा। ये चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए केवल एकेडमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि Operation Gibraltar क्या था, रणनीति क्या थी, किस तरीके से पाकिस्तान को यहाँ पर इंडिया ने जो है Operation Gibraltar को कामयाब होने में नहीं होने दिया, right. So this is the thing which is more important for you. Examination point of view से हम प्रिपेयर कर रहे हैं। Please don't get into all these petty discussions. आने वाले प्रीलिम्स के लिए ये आपको काम नहीं आएंगी। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.